वेलकम बैक दोस्तों। गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लिंक कर सकते हैं अपनी डिफरेंट सीट को। लेकिन दोस्तों हम इस पर पावर पिवट की मदद नहीं लेने वाले। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था पावर पिवट से आप कैसे लिंकअप कर सकते हैं अपनी मल्टीपल सीट को। लेकिन दोस्तों हम नॉर्मली लिंक करने वाले हैं, कोई हमें ज्यादा मेहनत नहीं करनी है। तो गाइस मैं इस पर करने क्या वाला हूँ, यहाँ पे दोस्तों मैंने एडिशनल कुछ सीट बनाई है जिनका नाम 2017, 18, 19 एंड 20 रखा है और साथ में एक टोटल है दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों 2017 से लेके 2018 तक आ, किस पर्सन को मैंने कितना अमाउंट दिया या फिर उस आ, उससे मैंने कितना अमाउंट लिया, उसका एक डाटा है। सपोज मैंने यहाँ पे एक रैंडम चीज डाल दी है, आपके अकॉर्डिंग आपको जो डाटा अच्छा लगे वो यहाँ पे आप फील कीजिए। तो गाइस यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए कि A1 से मैंने 2500 रुपीज लिए हैं दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे देखता हूँ 2018 में मैंने A1 से 6200 रुपीज लिए हैं, 2019 में इतने लिए हैं, 2020 में इतने लिए हैं। तो टोटल दोस्तों इसका अमाउंट, टोटल अमाउंट कितना हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे सिंपली एक सम का फंक्शन अप्लाई होता है। तो सम का फंक्शन नॉर्मली दोस्तों आपको पता है कैसे अप्लाई करते हैं, लेकिन मल्टीपल सीट में हम कैसे अप्लाई करते हैं वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जो हमारा सम का फंक्शन होता है वो स्टार्ट होता है इज इक्वल To से, तो इज इक्वल To, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है सम, देन आ जाता है हमारा ब्रैकेट। अब सिलेक्ट करने हैं दोस्तों आपको हमारी सीट। तो मैं आ जाता हूँ 2017 में। आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं दोस्तों मेरे पास यहाँ पे आ चुका है 2017। मैंने डिफरेंट सीट सिलेक्ट किया है। अब मैं ये नंबर सिलेक्ट कर लेता हूँ हमारा B4। तो B4 select कर लिया दोस्तों। अगेन मैं आता हूँ 2018 में। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं 2018, सॉरी मैं यहाँ पे सम टाइप करना भूल गया, यहाँ पे प्लस टाइप करना भूल गया, यहाँ पे मैं प्लस टाइप किया। उसके बाद दोस्तों मैं आता हूँ 2018 में, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ हमारे अगेन B4 के ऊपर, देन अगेन मैं प्लस टाइप करता हूँ 2019, अगेन इधर, and then plus and 2020, again मैं इसी नंबर पे क्लिक करता हूँ एंड एंटर कर देता हूँ। तो गाइस अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो टोटल अमाउंट था वो कैसे चेंज हुआ। मतलब दोस्तों जो हमारा सम का फंक्शन है वो सिर्फ आप ही की सीट तक लिमिटेड नहीं है। आपके वर्कबुक में अगर कोई और सीट है उसका डेटा भी आपको अपने सीट में सम करना है तो सब कुछ आप कर सकते हैं अपनी Excel की मदद से दोस्तों। तो गाइस यहाँ पे तो हो गया A1 की बारी। तो अब A2, A3, A तो सॉरी यहाँ पे B1, C1, D1, E1, इन सब के डेटा भी हमको लेने हैं। तो सिंपली दोस्तों आपको बार बार वहां पे जाके ये सब करने की जरूरत नहीं है। आपने एक बार कर लिया, हो गया आपका काम पूरा। अब नीचे वाले डेटा कैसे आएंगे वो पहले भी दोस्तों मैं आपको बता चुका हूं। सिंपली आप यहाँ से इसे ड्रैग कर दीजिए नीचे।
और नीचे मैं ट्रैक कर देता हूँ E1 तक। यहाँ पे दोस्तों सबके अलग अलग फॉर्मूला है। अगर मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखाऊं तो ये हमारा A1 का फॉर्मूला आप यहाँ पे देखिए। अब मैं यहाँ पे दोस्तों B1 का फॉर्मूला दिखाता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये B5 चेंज हो चुका है, हमारा जो बॉक्स का नंबर है वो B5 हो चुका है। यहाँ पे B6, यहाँ पे B7, यहाँ पे B8 दोस्तों। मतलब दोस्तों Excel ऑटोमेटिकली आपकी सभी सीट को रीड कर रहा है। और आप यहाँ पे कोई भी डेटा चेंज करते हैं तो सपोज दोस्तों A1 की हमारी जो वैल्यू है वो याद रखिएगा 17,936 रुपीज। तो गाइस यहाँ पे मैं इसे चेंज कर देता हूँ, ये 2500 है, यहाँ पे मैं पैंसठ सौ कर देता हूँ और सिंपली एंटर कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों टोटल में आते हैं तो यहाँ पे दोस्तों अमाउंट चेंज हो चुका है। अब अमाउंट हो चुका है दोस्तों 21,936 रुपीज दोस्तों। तो गाइस इसी तरह से आप लिंक कर सकते हैं अपनी सभी सीटों को जितना आप चाहें। अगर आप सम करना चाहें, एवरेज करना चाहें, जो भी आप करना चाहें सब कुछ आप कर सकते हैं दोस्तों हमारे इस Excel की मदद से। सिंपली दोस्तों आप इस टाइप से अपनी सीट लिंक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको पता चला हो दोस्तों कि कैसे आपको अपनी सीट लिंक करना है, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों आपसे हम बहुत ही जल्द मिलते हैं।